Hello friends, मेरा नाम है शुभम और गाइस आप लोगों का स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Fabing Tech पर। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ यहाँ पर whatsapp के एक फीचर के बारे में। जैसे कि आप लोग जानते हो कि whatsapp पे disappearing मैसेज का फीचर और default timer का फीचर बहुत टाइम्स पहले ही आ चुका था। सिंपली यहाँ पर मैं कुछ एक डाउट है, काफ़ी लोगों का मेरे वीडियोस में आता है, कमेंट आता है कि भाई हमारे जो चैट है वो सामने वाला बंद कैसे कर सकता है। मतलब कि अगर आप किसी से बात कर रहे हो, सपोज मैं इनसे बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर disappearing मैसेज फीचर का ऑप्शन जो है यूज़ कर रहे थे ऑलरेडी, बट मैंने इसको ऑफ कर दिया। ये ऑफ कैसे हो सकता है? और एक चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ भी आपको बताने वाला हूँ जो आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम मतलब कि कह सकते हो कि सॉल्व हो सकती है। एक मेरा ऐसा मानना है कि सॉल्व हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर मैंने इस फीचर को यूज़ करके देखा है बहुत अच्छी तरह से। तो सिंपली आपको मैं बताता हूँ कि एक्चुअल में क्या होता है। जैसे मान लो कि अभी सपोज ये मेरे दीदी हैं, तो यहाँ पर इसके अंदर अगर ये इन्होंने ऑप्शन ओपन ओपन कर रखा था, सिंपली आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलता है disappearing message were turned off, tap to change. यहाँ पर मैं पहले भी कुछ एक वीडियोस बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने इसके बारे में बात की रखी है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप इस मैसेज को, अगर आपको आपने किसी को मैसेज भेजा और उसके बाद आपको कुछ ऐसा मैसेज आता है, मतलब कि disappearing इन्होंने ऑन कर रखा है, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करके यहाँ से टाइमर वगैरह को ऑफ कर सकते हो, ठीक है। एक तो हमारे पास ये कंडीशन हो जाती है कि आप टाइमर ऑफ कर सकते हो अपने हाथ से disappearing मैसेज का, ठीक है। इसके बाद एक कंडीशन क्या आती है जो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। सपोज कि अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लो यहाँ पर मैं चैट को कर देता हूँ डिलीट, ठीक है, डिलीट कर दिया मैंने। एंड इसके बाद मैं दोबारा से इनकी चैट ओपन करता हूँ और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पर मैंने क्लिक किया एंड यहाँ पर ये देखो क्या लिखा हुआ आ रहा है, disappearing message, sorry default timer for disappearing message in new chat, all new message will disappear from this chat 24 hour after they are sent, tap to set your own default timer, Paldi uses a default timer. तो ये मैसेज पहले से लिखा हुआ आ रहा है, मैंने सिर्फ चैट ओपन किया, मैसेज नहीं किया। यहाँ पर क्या है कि ये मुझे बता रहा है कि भाई इनका जो है default timer का जो ऑप्शन है वो ऑलरेडी ऑन है। तो अगर मैं यहाँ पर, अब काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम ये थी कि अगर वो यहाँ पर क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पर ये ऑलरेडी ऑफ पे ही आ रहा है। तो यहाँ पर आपको कैसे ऑफ करना है चीज़ को, सिंपली क्या करना है आपको यहाँ पर disappearing मैसेज वाला जो ये ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक नहीं करना। सिंपली आपको प्रोफाइल में जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा disappearing मैसेज का, यहाँ पे आप क्लिक करोगे, ये default timer के अलावा की बात हो रही है। आप यहाँ पर सिंपली ऑफ का पे क्लिक कर दो। इसके बाद जो default timer है वो default timer उनका बंद नहीं होगा, सिर्फ आपकी चैट का डिफॉल्ट जो disappearing मैसेज है वो बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं भी आप लोगों को इसी समझ में आ रही होगी, मैं भी काफ़ी मैं इजीली समझा रहा हूँ चीज़ को कि ये default timer उनका बंद नहीं होगा, disappearing मैसेज उनका बंद हो जाएगा आपके थ्रू, आप चाहते हो तो इस पर क्लिक करके।
ये देखो पहले ऐसा मैसेज आ गया ना, जैसे मैं आप लिखा हुआ है you turn off disappearing message tap to change, तो इस पर क्लिक करते हो तो आपको ऑफ दिखता है। ये आपको सिंपली यहाँ पर ध्यान से पढ़ना है कि ये disappearing मैसेज है या फिर default timer है। आप क्लिक कर रहे हो, सिंपली नोटिफिकेशन देख रहे हो, इसके बाद क्लिक करके आप टाइमर देख रहे हो, बट वहां पर आपको कुछ रिजल्ट अलग मिलेंगे, disappearing मैसेज में अलग मिलेगा, default timer में अलग मिलेगा। तो यहाँ पर आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। इस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। तो मे बी आप लोगों को ये समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से इसको यूज़ करना है एंड किस तरीके से आप चैट डिलीट होने से बचा सकते हो अपनी। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। एंड मे बी आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक guys thank you, thank you watching my video.